LearnwithKiru. आज हम पढ़ेंगे कॉन्ट्रेक्चुअल कैपेसिटी ऑफ पार्टीज की कोई भी पर्सन होता है अगर उसे कॉन्ट्रैक्ट करना है तो क्या क्या ज़रूरी रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। कौन पर्सन है जो कॉम्पिटेंट होगा और कौन होगा इनकम्पिटेंट, मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं हो सकता। तो कहता है कि किसी भी कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड करना है तो पार्टीज जो भी कॉन्ट्रैक्ट की है वो इस कैपेसिटी में हो कि वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर पाए, मतलब वो सारी क्वालिफिकेशन वो सारी रिक्वायरमेंट पूरी करें। जो एग्रीमेंट होता है वो एक कॉन्ट्रैक्ट तभी बनता है अगर जो पर्सन है वो उसके पास ये कैपेसिटी है कि वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। कैपेसिटी का मतलब है कंपिटेंस किसी भी पार्टी की कि वो एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो पाए और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कर पाए। जितने भी पर्सनस होते हैं वो कॉम्पिटेंट हो गए अगर मेजोरिटी मतलब मेजोरिटी एज ले ली उसने, मेजोरिटी मतलब अठारह साल से बड़ा हो, ठीक है, साउंड माइंड का मतलब पागल वगैरह ना हो, समझता हो, डिसक्वालीफाइड ना किया जाए लॉ के द्वारा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं जो एक पर्सन मेजर है, मेजर मतलब अठारह साल से बड़ा है, ठीक है, साउंड माइंड का, और डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया लॉ के द्वारा। और कौन नहीं होगा, माइनर, जो अठारह साल से छोटे हैं, जो पागल है जो इंसान, या डिस्क्वालीफाई कर दी जाए लॉ के द्वारा। अब प्रूफ के बर्डन की बात आती है तो लॉ के नज़र में हर पर्सन कॉम्पिटेंट है कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने के लिए। अगर कोई पर्सन है, ठीक है, और वो खुद को ना अब्जॉर्व कर लेता है ऑब्लिगेशंस में कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इनकम्पिटेंसी के बेस पे, ठीक है, तो ये ज़िम्मेदारी है कि प्रूव करे कि वो इनकम्पिटेंट था तो क्यों था, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट के टाइम पे। इंडियन लॉ है ना डिस्क्वालीफाई नहीं करता एक पर्सन को रिलीजन, सेक्स और कल्चर के बेस पे। एक वुमेन डिस्क्वालीफाई नहीं है, वो भी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह कर सकती है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट के लिए डिस्क्वालीफाई वो ही नहीं बेसिस पे हो सकता है। माइनर तो कहता है कोई भी पर्सन है जिसने अठारह साल की एज कवर नहीं की वो माइनर होगा, लेकिन अगर कोई गार्जियन वगैरह है उसके अंदर कोई पर्सन है उस जिसकी प्रॉपर्टी गार्जियन के अंदर है, तो वो पर्सन इक्कीस साल का होने के बाद ही मेजर कहलाएगा, माइनर रहेगा नहीं तो, ठीक है। तो ये बता रखा है कि ये एडवांटेजेस है वैसे कि, क्योंकि है ना ये डिसएडवांटेज नहीं है क्योंकि ताकि माइनर के साथ कोई गड़बड़ ना हो, धोखाधड़ी वगैरह ना हो। तो ये क्योंकि हम इम्प्रॉपर या अनलॉफुल डिजाइन वगैरह हो सकते हैं, तो माइनर एंटर नहीं होता ये कॉन्ट्रैक्ट में क्योंकि वो वैलिड नहीं होता, क्योंकि उसके साथ फ्रॉड वगैरह हो सकता है। तो ये है क्योंकि अगर कोई गड़बड़ भी होती है तो उसके अगेंस्ट में केस वगैरह भी नहीं हो सकता, क्योंकि हमें पता ना माइनर को सजा नहीं हो सकती। तो यही बता रखा है। तो कहते हैं कि माइनर लाइबल है पे करने के लिए अपनी प्रॉपर्टी से जो भी सप्लाई हुई थी उसे, या कोई भी आ, मतलब जो लीगली बाउंड है सपोर्ट करने के लिए, इसे क्वासी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह बोल देते हैं। अब आती है माइनर का एग्रीमेंट। तो कहता है कि जो माइनर है वो कॉन्ट्रैक्ट में आने के लिए ना कम्पिटेंट नहीं है। अगर कोई पर्सन है वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होता है माइनर के साथ, तो ऐसा जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो वॉइड होगा, इनअप्रोप्रिएटेड होगा। जैसे मोरी बीबी वर्सेस धर्मोदास का घोष का एक मतलब केस है, इसमें बताया जो एग्रीमेंट था ना माइनर के बीच वॉइड हो गया था। लॉ प्रोटेक्ट करती है माइनर को, क्योंकि जो माइनर है उसे प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, क्योंकि उसे एक्सपीरियंस नहीं होता लीगल जो भी इश्यूज वगैरह होते हैं उनके बारे में। तो जो माइनर होता है उसे बेनिफिट मिलते हैं इस इस केस में, क्योंकि वो किसी भी ऑब्लिगेशन के लिए बाउंड नहीं है, किसी भी क्वेश्चन का आंसर या एक्शन का आंसर देने के लिए लायबल नहीं है, ठीक है। तो जो लॉ है ना वो इस एक्सटेंट तक जाते हैं कि जो माइनर होता है वो इंटर हो गए कॉन्ट्रैक्ट में बाई टेलिंग ए लाई, मतलब झूठ बोल के हो गया, ठीक है। तो कोई लीगल एक्शन नहीं लिया जाएगा उसके क्योंकि वो माइनर है। तो मेन पर्पज़ यही है इस सेक्शन का, प्रोटेक्ट करना जो भी पार्टीज वगैरह हैं उनके अधिकारों को, ठीक है। तो यही बता रखा है, क्योंकि माइनर की प्रॉपर्टी लाइबल होती है लेकिन माइनर लाइबल नहीं होता, क्योंकि वो क्या होता है, इनकम्पिटेंट होता है कॉन्ट्रैक्ट के लिए, ठीक है। लेंची मतलब अनरीजनेबल जो भी डिले वगैरह किए जाते हैं। फिर अनसाउंड माइंड, तो कहते हैं कोई भी पर्सन वन साउंड माइंड का होगा अगर वो इनकम्पिटेंट है, मतलब जो पर्सन वन साउंड माइंड का कब कहेंगे, देखो तो पर्सन कौन साउंड माइंड का कहेंगे अगर वो कॉन्ट्रैक्ट ना कर पाए, ठीक है, मतलब उस टाइम पे वो कैपेबल ना हो समझने के लिए जो भी जजमेंट्स वगैरह देने के लिए, ठीक है। जैसे वैसे पर्सन सही था लेकिन बाद में वो अनसाउंड माइंड का, या जब सही हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, लेकिन अनसाउंड माइंड का हो गया तो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इस कैपेसिटी टू अंडरस्टैंड जो बेसिक कंसर्न है, उसकी जो एबिलिटी है रेशनल जजमेंट वगैरह करनी, इसके बेस पे देखा जाता है कि वो साउंड माइंड का है या नहीं। अगर कोई पर्सन इन दोनों में इनकैपेबल है तो अनसाउंड माइंड का कहाँ जाएगा। लाइक इडियट्स, इडियट मतलब एक पर्सन जो मतलब जन्म से ही फूल पैदा हुआ है, पागल पैदा हुआ है, जो कम्प्लीटली लॉस्ट कर चुका अपनी मेंटल पावर्स को, तो वो भी आ, मतलब इस सिचुएशन नहीं है कि वो सोच पाए, अंडरस्टैंड कर पाए ऑर्डिनरी मैटर्स के बारे में। जबकि जो एक लूनेटिक होता है वो ना रुक रुक कर मतलब कभी ठीक हो जाता है, कभी पागल हो जाता है, ठीक है, कभी उसकी हेल्थ अच्छी हो जाती है, कभी बेकार हो जाती है। जबकि एक इडियट हमेशा ही पागल रहता है, उसकी हेल्थ हमेशा ही ख़राब रहती है। तो जो ऐसा पर्सन, अगर कोई पर्सन है वो खुद का नाम, एज वगैरह आसानी से बता सकता है तो उसे इडियट नहीं कहेंगे, क्योंकि एक इडियट होता है वो ऐसा नहीं कर सकता, इसीलिए वो एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं हो सकता, ठीक है। क्योंकि जो इडियट होता है वो पर्सनली है ना रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, अगर कुछ भी बात होती है तो वो जो पेमेंट होगी वो उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी से ही ली जाएगी। लूनेटिक मतलब जो अपनी मेंटल पावर खो चुका है एक्सीडेंट वगैरह, इलनेस वगैरह के कारण या कोई पर्सनल ट्रेजेडी के कारण, तो हम उसे बोलेंगे लूनेटिक। जो लूनेसी होती है वो डिनोट करती है भाई पीरियोडिक इंसैनिटी, मतलब थोड़े पीरियड के लिए पागल होना, थोड़े पीरियड के लिए ठीक होना। जो ऐसा पर्सन होता है वो कॉन्ट्रैक्ट करने में क्या होता है, इनकम्पिटेंट होता है, क्योंकि उसका माइंड ठीक नहीं है। तो कहता है कि नॉर्मल सिचुएशन में वो ऐसा कर सकता है, मतलब जब ठीक होगा तब तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा, जब नहीं होगा तो इनवैलिड। तो कहता है कि जो नॉर्मल सी होती है इंसेंस की, but some time of sane mind, तो ऐसा पर्सन कम्पिटेंट है कॉन्ट्रैक्ट के लिए जो वो ठीक होता है। ड्रंकर्ड और डेलीरियस मतलब ऐसा इंसान जो बेसुध है, ड्रंक है। तो एक पर्सन जो इंटॉक्सिकेटेड है, मतलब जो बहुत ज़्यादा आदत है जैसे ड्रिंक वगैरह करने की, या ड्रग्स का इन्फ्लुएंस है, डेलीरियस है, पेन एंड सिकनेस के कारण, तो वो भी एक सही डिसीजन नहीं ले पाएगा, इसीलिए वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए इनकम्पिटेंट है। मैथ्यू वर्सेस बार्टर के केस में कहता है कोर्ट ने हेल्ड किया था कि एक पर्सन ने है ना डिनाई कर दिया ऑब्लिगेशन को एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इस प्लेयर पर कि वो ना दारू पिए था, ड्रंक था, डेलीरियस था, तो उसको इनवैलिड करने के लिए उसे प्रूव करने पड़ेगा कि हाँ भाई वो ऐसे में था, साउंड माइंड में नहीं था। ओल्ड एज कोई एक्सेप्शन नहीं है इस चीज़ का कि भैया ओल्ड एज में आप नहीं कर सकते, क्योंकि ओल्ड एज अलग बात होती है और ड्रंकर्ड वगैरह सिचुएशन अलग होती है। और अदर डिस्क्वालीफाइड पर्सन में एलियन इनेमी, एलियन मतलब ऐसा देश जिसके साथ हमारा युद्ध छिड़ा हुआ है तो उसके साथ हम कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह नहीं कर सकते। अगर पहले किया था तो उस टाइम के लिए वो सस्पेंड हो जाएगा, बाद में हम रिन्यू कर सकते हैं। वैसे किसी भी देश के साथ अगर हमारा युद्ध छिड़ा हुआ है तो उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट में आना वैसे ही भी इनवैलिड है। फिर फॉरेन सोवरेन है जो डिप्लोमेटिक स्टाफ है या एक्सक्रेडिटेड मतलब एक्सेप्टेड जो भी रिप्रेजेंटेटिव है, तो कहता है कि ये गवर्न नहीं किए जाते इंडियन लॉ के द्वारा और ये उनके जुरिडिक्शन से बाहर होते हैं, ठीक है। तो इनके अगेंस्ट में हम शू नहीं कर सकते जब तक कि है ना जो जुरिडिक्शन है कोर्ट का वो इसके लिए परमिशन ना देते। मतलब कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होने के लिए लॉ मतलब लॉज को लागू करने के लिए हमारे कोर्ट के द्वारा, तो कहता है कि बट जो इंडियन सिटीजन है वो ऑब्टेन करेंगे सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन, फिर ही इनके अगेंस्ट में केस वगैरह कर सकते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि जो फॉरेन सॉवरेन है, डिप्लोमेट है, एक्सक्रेडिटेड रिप्रेजेंटेटिव है, अगर वो केस मतलब फाइल कर दे उसी पर्सन के अगेंस्ट में जो खुद करना चाहता था, जो फॉरेन सॉवरेन है, डिप्लोमेट है, एक्सक्रेडिटेड रिप्रेजेंटेटिव है और जो उनका एजेंट है वो कैरिंग कर रहा होगा ट्रेड उनकी जुरिडिक्शन में, जो फॉरेन सॉवरेन है, डिप्लोमेट्स है, एक्सक्रेडिटेड रिप्रेजेंटेटिव है, उनके पास कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी हो कोर्ट की जुरिडिक्शन में, प्रेसिडेंट इंडिया का उनके अगेंस्ट में कोई केस नहीं हो सकता। प्रोफेशनल इनएलिजिबिलिटी, कुछ पर्सन होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते क्योंकि हाई प्रोफेशन के कारण। कहता है कि जो इंग्लैंड के बैरिस्टर है वो केस फाइल नहीं कर सकता अपनी फीस वगैरह के लिए क्योंकि उनकी सर्विस ही ऐसी है, ठीक है। जैसे कोई फिजिशियन है पहले फीस नहीं मांग सकता था, अपनी केस नहीं कर सकता, लेकिन अब कर सकता है। Disqualification due to legal status, कहता है कि कुछ पर्सन इंस्टीट्यूशन है कॉम्पिटेंट नहीं होते कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए क्योंकि कन्विक्ट करना अंडर गोइंग इम्प्रिजनमेंट अवार्ड, मतलब अगर आप जेल में हो, आपको अगर जेल की सज़ा हुई है तो तब तक आप जेल में तब तक कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, लेकिन बाद में ख़त्म होने के बाद कर सकते हो। कोई भी डेटर अगर वो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया, जैसे इसको जो प्रॉपर्टी थी ऑफिशियल रिसीवर के पास या असाइनी के पास, वो डेप्राइड हो जाए या उनकी पावर वगैरह से कॉन्ट्रैक्ट करने से, डील वगैरह करने से। जो पब्लिक कॉरपोरेशन है, कंपनीज है जो इंक्लूड करते हैं local bodies, public company, municipal corporations, वो भी कॉन्ट्रैक्ट में इंटर नहीं कर सकते क्योंकि आर्टिफिशियल है ना कि नेचुरल पर्सन, ठीक है। तो ये बता रखा है इसमें है कि जो लॉ है ना वो ऐसा कोई डिफरेंस नहीं करता मैन और वुमेन में कि भाई मैन कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है वुमेन नहीं, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, बस वो डिपेंड होना चाहिए उसका साउंड माइंड है, ठीक है, और उसकी डिजायर है कॉन्ट्रैक्ट करने की। Section four of married women property act अठारह सौ चौहत्तर क्या कहता है कि जो एक मैरिड वुमेन है ना वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है अपनी जो भी उसके पास पर्सनल प्रॉपर्टी है उसकी, उसको लेकर के, या उसे एल्यूमिनी मिली है अपने पति से कॉन्ट्रैक्ट वगैरह करने के लिए, क्योंकि भैया अलग हो गए थे इस टाइप से, तो उसको यूज़ कर सकती है। यहाँ पे उसे अपने पति की कंसेंट रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन अगर वो अपने पति की प्रॉपर्टी का यूज़ करती है तो उसे उसकी कंसेंट लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर आता है कॉन्ट्रैक्ट बाय माइनर, कहता है कि जो भाई माइनर होता है, वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए वैलिड नहीं माना जाता, एलिजिबल नहीं माना जाता, क्योंकि अलग अलग देश में मेजोरिटी को अलग अलग सेंस में देखा जाता है कि जो इंडियन मेजोरिटी एक्ट है, मतलब हमारे इंडिया की बात करें तो अगर कोई पर्सन अठारह साल का नहीं है तो वो माइनर, लेकिन अठारह साल का बनने के बाद वो मेजर है। लेकिन वही पर्सन अगर गार्जियन की देख रेख में है, उसकी प्रॉपर्टी के लिए किसी गार्जियन को, रक्षक को अपॉइंट किया गया है, then उसकी एज इक्कीस साल का होने पर ही मेजर कहलाएगी, नहीं तो वो माइनर रहेगा। लेकिन इंग्लिश लॉ में तो सिर्फ अठारह ईयर्स को ही वो मतलब मेजर बना देता है। तो एक माइनर होता है ना, उसको मेंटली वीक माना जाता है कि वो पूरी तरह से अवेयर नहीं है अपने राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस के बारे में, मतलब ड्यूटीज़ के बारे में, तो वो इनकम्पिटेंट है कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। लेकिन ये एक फ़ायदा भी है, क्यों? क्योंकि है ना वो उसको रक्षा मिलती है, उसका डिफेंस होता है कि उसके साथ कोई धोखाधड़ी ना हो। जो कॉन्ट्रैक्ट होता है माइनर के साथ वो वॉइड होता है इंडियन लॉ में, ठीक है, सेक्शन इलेवन के अंदर, क्योंकि कोई भी पर्सन है जो माइनर है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, वो इनकम्पिटेंट है। यहाँ पे मोरी बीबी एंड धर्मदास को उसका को सेम ही था, ठीक है। लेकिन अगर कोई माइनर को अगर आपने कोई पेमेंट वगैरह एडवांस में कर दी, लेकिन बाद में वो वही डिक्लेयर हो जाए वॉइड एग्रीमेंट, तो आप वो पैसा भी रिफंड में नहीं मांग सकते, ठीक है, क्योंकि जो लॉ है ना वो प्रोटेक्ट करता है पर्सनस को, माइनर्स को, उनके राइट्स के बारे में, ठीक है, ये सब इसमें बताया गया है। फिर बात आती है कि जो माइनर होते हैं उसकी लीगल पोजीशन, तो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है माइनर के साथ वो पूरी तरह वॉइड होता है, एब्सोल्यूट मतलब कम्प्लीटली वॉइड होता है, क्योंकि जो माइनर है वो इनकम्पिटेंट है, वो कम्पिटेंट नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। अगर कोई माइनर है वो पैसे रिसीव करता है और प्रॉमिस करता है ऐसा मतलब रिटर्न करने के लिए, लेकिन है ना लॉ इसको लागू नहीं करवाता कि हाँ पैसा देना ही पड़ेगा, ठीक है। जैसे धर्मोदास का, मोरी बीबी धर्मोदास को उसका कोस केस था कि धर्मोदास ने अपना घर है ना एक ब्रह्मदत्त नाम के बंदे को मॉर्गेज कर दिया, और जो मतलब धर्मदत्त को जो हस्बैंड है मोरी का बीस हज़ार के लोन के लिए, ठीक है, आउट ऑफ मॉर्गेज जो पे किए थे उसने, माइनर ने ना आठ हज़ार रुपये मतलब पे कर दिए बीस हज़ार में से, और धर्मोदास ने फिर केस कर दिया कि जो भी उसने साइड किया था इस पैसा वगैरह उसके लिए, तो कोर्ट ने इसको कैंसिल कर दिया, वॉइड कर दिया। तो यहाँ पे जो आठ हज़ार पे किए थे उसके लिए वो दोबारा से नहीं क्लेम कर सकता, मांग नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि माइनर कोई भी रिफंड देने के लिए अलाउ नहीं होता। यहाँ पे श्यामलाल वर्सेस प्यारे लाल का केस है, ठीक है। तो मतलब ऐसे ही बताया गया है कि जब कोई पर्सन माइनर होता है तो उसे आप कुछ भी रिफंड नहीं मान सकते, क्योंकि जो लॉ है ना ये इन्फोर्सेबल करता है, ठीक है। लेकिन माइनर अगर अपनी ड्यूटीज़ पूरी कर देता है और जो पर्सन है मतलब जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो पूरा नहीं करता है, तो माइनर कोर्ट में केस करके उन चीज़ को पूरा करवा सकता है, तो वो लागू होगा, वो इन्फोर्सेबल होगा लॉ के द्वारा, ठीक है।
फिर यहाँ पे बताया गया है कि एक कॉन्ट्रैक्ट अगर जो भी हमारे जीवन के लिए ज़रूरी चीज़ है उनके लिए क्या है, कोई भी माइनर है उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता, लेकिन अगर वो कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है उसको नेसेसिटी देने के लिए, जो भी जीवन जीने के लिए एक रिक्वायरमेंट है, तो वो लागू होगा, वो इन्फोर्सेबल होगा एंड रिम्बर्समेंट भी होगा। लेकिन वो किससे होगा, सिर्फ उसकी प्रॉपर्टी से। माइनर के ऊपर हम कोई दबाव वगैरह नहीं डाल सकते। अगर माइनर के पास कोई पैसा नहीं है तो मतलब है ना कुछ भी रिकवर नहीं होगा प्राइसेस में। अब नेसेसिटी में बात आती है, नेसेसिटी में आती है फूड एंड क्लोथिंग वगैरह, जो भी नेसेसिटी जो हमारे जीवन के लिए जरूरी है, इसमें लग्जरी आइटम वगैरह को हम इंक्लूड करके नहीं चलते, फूड क्लोथिंग जो भी रेंट वगैरह है, मेडिसिन वगैरह इन सब के लिए। लेकिन माइनर के पास अगर कोई नेसेसिटी की चीज़ थी और उसको भी अगर आप कॉन्ट्रैक्ट प्रोवाइड करवाते हो ना, तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है, उसको हम वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में नहीं लेंगे। फिर माइनर कॉन्ट्रैक्ट मतलब minor contract for his benefit, मतलब माइनर अपने बेनिफिट के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है और तो ये भी वॉइड नहीं कहा जाएगा। एक माइनर है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है प्रोफेशनल बिलियर्ड प्लेयर के साथ सीखने के लिए कि भाई मुझे गेम सिखा दो, ताकि वो फॉरेन टूर वगैरह पे जा, उसे अपने फॉरेन टूर पे लेके जाओ एग्रीड अमाउंट ऑफ मनी में, तो जो कोर्ट है इसे वैलिड मानता है क्योंकि ये बेनिफिट में माइनर के लिए भी वो एक नॉलेज ले रहा है, एक स्किल्स ले रहा है, ठीक है। जॉब के लिए कॉन्ट्रैक्ट करते तो वो डिपेंड करता है कि भाई क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। वैसे तो माइनर अगर जॉब करता है तो वो हमारा वॉइड होता है, क्योंकि माइनर चौदह साल से कम उम्र का जो बंदा होता है वो नॉर्मली काम नहीं करना चाहिए। Contract by the parents और गार्जियन ऑफ द माइनर, कि भाई पेरेंट्स या गार्जियन ऑफ द माइनर उनके मतलब for the benefit of minor के लिए अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मतलब माता पिता अगर बच्चे के बिहाफ पर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वो भी वैलिड होता है, ठीक है, ये भी इन्फोर्सेबल होगा। लेकिन जो इन्फोर्सेबल है उसके लिए दो कंडीशंस को पूरा होना जरूरी होता है। दो कंडीशंस क्या है हमारी? पहली कंडीशन यही है कि जो माइनर का गार्जियन है ना उसके पास राइट है कॉन्ट्रैक्ट करने का माइनर की बिहाफ पर। दूसरा आता है कि जो कॉन्ट्रैक्ट है वो लॉफुली किया गया और माइनर के बेनिफिट के लिए किया गया है, ठीक है। एक कॉन्ट्रैक्ट जैसे गार्जियन है या फादर है वो करता है माइनर के लिए, ठीक है, मैरिज के लिए वो वैलिड हो जाएगा। फिर एक माइनर कॉन्ट्रैक्ट होता है ना उसको रेटिफाई नहीं किया, मतलब रेटिफाई करना दोबारा से आप उसको रिन्यू नहीं कर सकते, मतलब दोबारा से पुराने वाले को ही कंटिन्यू नहीं कर सकते मेजर बनने पर माइनर के, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्ट था माइनर के साथ किया गया था, वॉइड है क्योंकि उसको रेटिफाई नहीं कर सकते, ठीक है, मतलब क्योंकि वॉइड कॉन्ट्रैक्ट को, क्योंकि पहले वो वॉइड डिक्लेयर हो गया था, अब उसको रेटिफाई नहीं किया जा सकता। अगर कोई माइनर ए है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है बी के साथ और बाद में वो की वो है ना उसे दो हज़ार पे करेगा, रिटर्न करेगा, जो वो मेजर हो जाएगा, तो ये वॉइड होगा, ठीक है। ए कोई लीगल ऑब्लिगेशंस क्रिएट नहीं कर सकता पैसे देने के लिए, ठीक है। तो यही बता रखा है इसमें एक केस है जैसे रघुवा वर्सेस श्रीनिवास का, कि जो एक माइनर होता है अगर कोई प्रोमिसरी नोट देता है कंसिडरेशन के लिए और मेजोरिटी बनने पर वो इशू कर देता है, एक नया प्रोमिसरी नोट रिप्लेस कर देता है पुराने वाले को, ठीक है, जो वो माइनर था तो कोर्ट ने कहा कि जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो माइनर ने किया है, वो और वॉइड अब इंश्योर मतलब इसको दोबारा से रेटिफाई नहीं किया रिस्टिट्यूट नहीं किया जा सकता मेजर बनने पर। लेकिन अगर कोई माइनर बिज़नेस कर रहा था, माइनर था तब, और अब वो उसको कंटिन्यू रखता है फ्यूचर में भी तो लाइबल है जितनी भी उसकी कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट हुए थे लाइबिलिटी वो सब पूरा करने के लिए। फिर एक कोई भी there is no restitution और रिफंड ऑफ़ बेनिफिट मतलब माइनर के ऊपर कोई दबाव नहीं डाल सकते कि वो बेनिफिट वगैरह जो उसने लिए थे, उनको वापस करे कंपनसेट करे। रेस्टिट्यूशन मतलब बैक में वापस देना कोई चीज़ को, ठीक है? या जो भी आइटम आपको मिला था या लॉस्ट हो गया था वो सब। डॉक्ट्राइन ऑफ़ इस्टोफल जो अप्लाई नहीं होता माइनर इस्टोफल का मतलब होता है कि कोई भी लीगल प्रिंसिपल जो रोकता है किसी भी पर्सन को आर्ग्यू करने से या किसी चीज़ की मतलब असर्ट करने में, किसी भी राइट में कॉन्ट्रैक्ट के, ठीक है, जो पहले कहा गया था लॉ में, ठीक है मतलब माइनर को रोकता है वो चीज़ पूरा वगैरह करने से। तो डॉक्ट्राइन इस्टोपल ये कह रही है कि माइनर है, वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है किसी भी मिस रिप्रेजेंटेशन के लिए आंसर देने के लिए। अगर कोई माइनर है, वो झूठ बोलता है अपनी एज के बारे में और कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है तो वो कहता है कि इशू नहीं किया जा सकता ऐसे कॉन्ट्रैक्ट फ्रॉड के लिए, ठीक है। लेकिन अगर वो किसी को प्रॉपर्टी वगैरह को ऑब्टेन कर लेता है धोखा वगैरह करके तो इस केस में तो कोर्ट एक्शन लेता है उसे वापस देने के लिए, क्योंकि माना कोर्ट प्रोटेक्ट करता है माइनर्स को, लेकिन है ना वो धोखाधड़ी को प्रमोट नहीं करता। माइनर एजेंट हो सकता है, लेकिन प्रिंसिपल की तरह काम नहीं कर सकता। ये बताया गया है हमारे इस सेक्शन 84 में, ठीक है। माइनर को हम एज एजेंट अपॉइंट कर सकते हैं प्रिंसिपल की तरह मतलब मेन हेड की तरह नहीं। और एक माइनर अपने नीचे भी एजेंट अपॉइंट नहीं कर सकता। माइनर एज ए पार्टनर तो कहता है कि अगर पार्टनर एग्री जाए तो माइनर एडमिट हो सकता है बेनिफिट शेयर करने के लिए मतलब जो भी लॉस होंगे, जो भी ड्यूटी पूरी नहीं होंगी, उनके लिए हम माइनर को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते। लेकिन अगर छः महीने हो जाते उसके मेजर बने हुए तो उसे ये क्लियर करना होगा कि वो कंटिन्यू पार्टनरशिप में रहना चाहता है या नहीं। अगर कुछ नहीं बताएगा तो छः महीने बाद उसे पार्टनर मान लिया जाएगा और फिर वो उसका एक हिस्सा होगा। लिमिटेड कंपनी में पोजीशन माइनर के, जो माइनर हो शेयर परचेज करता है किसी भी लिमिटेड कंपनी के, उस कंपनी के जो भी डॉक्यूमेंट आर्टिकल ऑफ़ एसोसिएशन है उनके अकॉर्डिंग, ठीक है, लेकिन वो पर्सनल लायबल नहीं होगा कॉल के लिए, जो भी अनपेड या नॉमिनल शेयर हैं उनके लिए। माइनर जो होल्ड कर रहा है शेयर्स लिमिटेड कंपनी के लिए वो यूज़ होंगे, मतलब प्रॉपर्टी एसेट्स पे जो भी है, ठीक है, अगर कंपनी लिक्विडेट हो रहा है, डिजोल्व, मतलब एक टाइप से ये कहें तो ना उसकी प्रॉपर्टी तब लायबल होगी, ठीक है। फिर है इसमें ये तरह का जो माइनर है उसको इशू करने होंगे fully paid share normally consideration के लिए। अगर कोई माइनर है वो रिप्यूडेट नहीं करता अपने कॉन्ट्रैक्ट और मेजोरिटी बनने पे, तो जो लाइबिलिटी है कंपनी की तरफ उसकी वो वैसी रहेगी जैसे एक शेयर होल्डर के है। श्योरिटी, श्योरिटी मतलब जो रक्षा करता है वही, तो माइनर अगर कॉन्ट्रैक्ट करता है श्योरिटी के साथ, मतलब तो श्योरिटी ही रिस्पॉन्सिबल होगा सब कुछ पे करने के लिए, हेल्ड करने के लिए, ठीक है। और श्योरिटी मेजर होना चाहिए, अडल्ट होना चाहिए। फिर पोजीशन ऑफ ए माइनर एक निगोटिएबल इंस्ट्रूमेंट में बात आती है तो सेक्शन 26 क्या कहता है कि एक माइनर प्रोमाइजर हो सकता है, वो ड्रॉ कर सकता है, डिलीवर कर सकता है, इंडोर्स कर सकता है किसी भी बिल को, लेकिन अगर डॉक्यूमेंट डिसऑनर हो जाता है तब माइनर को हम रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते। Minor right to hold property और इंटरेस्ट देने कहता है कि जहाँ पे ट्रांसफ़र होता है या मॉर्गेज होता है किसी भी प्रॉपर्टी का, वो कैंसिल किया जा सकता है माइनर की बिहाफ पर। अगर ये देखा जाए कि जो ट्रांसफ़र है, मॉर्गेज है, वो वैलिड है माइनर की सिर्फ बेनिफिट के लिए ही, ठीक है। तो ये बताया गया है, या अगर इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दें कि हाँ भाई ये नेसेसिटी वगैरह के लिए। तो अब बात आती है क्या ये बून है? हाँ, क्योंकि माना ये डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, वो प्रोटेक्शन दे रहा है कि माइनर को बहुत सारे ऐसी सिचुएशन हो सकती हैं जिसमें उसके साथ धोखाधड़ी हो सकती है। तो ये हमारा एक टॉपिक था। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन रहती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.